नमस्कार, मैं हूँ शंकर विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं todaysstatement. Virat Kohli one day और टी ट्वेंटी टीम की कप्तानी नहीं करेंगे, उनकी जगह रोहित शर्मा को बनाया जाएगा इन दोनों फॉर्मेट का कप्तान। तो क्या वेस्टइंडीज जाने वाली भारतीय टीम में होंगे दो कप्तान? ये कुछ ऐसे सवाल हैं जो क्रिकेट प्रेमियों के जहन में उठ रहे हैं और यह सब नाहक नहीं है। यह सही है कि सूत्रों द्वारा ही ऐसी जानकारियां मिल रही हैं, लेकिन सूत्रों द्वारा मिली जानकारियां कई बार सत्य भी साबित होती हैं। आईसीसी World Cup संपन्न हो गया, इंग्लैंड नया विश्व चैंपियन बन गया। इंडिया सेमीफाइनल में हारकर बाहर हो गया था, जिसकी उम्मीद शायद ही किसी ने की थी। उस सेमीफाइनल में टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज बिल्कुल नहीं चल पाए थे। नतीजा रहा कि सारा दबाव मिडिल ऑर्डर पर आ गया था और हमारा मिडिल ऑर्डर क्या था यह बताने की ज़रूरत नहीं है। अभी भी यह तय नहीं हो पाया है कि सेमीफाइनल मैच हारने के पीछे कारण क्या थे, लेकिन मैं बिना लाग लपेट के कह रहा हूं कि हार की समस्त जिम्मेवारी भारतीय कप्तान विराट कोहली को ही ले लेनी चाहिए। खैर, वो हार की जिम्मेदारी ले या न लें, लेकिन बीसीसीआई ने शायद एक जिम्मेदारी ले ली है। उम्मीद है कि दो दिन बाद इंडियन क्रिकेट टीम के वनडे और टी ट्वेंटी टीम की कप्तान रोहित शर्मा को सौंप दी जाए। विराट कोहली टेस्ट मैच की कप्तानी करते रहेंगे। पिछले तीन साल से रोहित शर्मा जिस तरह से वनडे और टी ट्वेंटी मैचों में रन बना रहे हैं, उसे देखकर देश के पूर्व दिग्गज क्रिकेटर भी इशारों इशारों में रोहित को कप्तानी देने की बात करने लगे हैं। वनडे और टी ट्वेंटी मैचों में रोहित को कप्तान बनाने की बात शुरू होने के बाद विराट ने भी अपने प्लान को चेंज कर दिया है। पहले ऐसी सूचना मिली थी कि वेस्टइंडीज जाने वाली टीम में विराट नहीं होंगे, उन्हें आराम दिया जाएगा, लेकिन अब विराट वेस्टइंडीज जाना चाहते हैं। मतलब साफ है कि विराट वेस्टइंडीज जाकर एक बार फिर अपनी कप्तानी में इंडिया को बेहतर तरीके से मैच जिताना चाहते हैं ताकि उनकी कप्तानी आगे तक चलती रहे। अब विराट कोहली कुछ भी सोचे, रोहित शर्मा ने अपने प्रदर्शन से सबका मन मोह लिया है। बीसीसीआई ने भी देश के सीनियर खिलाड़ियों की बात जरूर सुनी होगी। ऐसे में उम्मीद यही की जा रही है कि 19 जुलाई को टीम चयन के समय रोहित शर्मा की ताजपोशी हो ही जाएगी।